नमस्कार, Gayatri jyotish kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जन्म कुंडली के तीन सबसे खतरनाक यानी कि सबसे खराब फल जो हमें देते हैं, उन ग्रहों का जो दुष्परिणाम है, खराब जो उनका फल है, वह मात्र कोयले से दांतून करके दूर हो जाता है, ऐसा शास्त्र में वर्णन है। ये क्यों वर्णन है इसके बारे में भी संक्षिप्त में मैं आपको बताता हूँ। माना जाता है कि जब भी इन तीन ग्रहों का कुप्रभाव किसी व्यक्ति पे शुरू होता है तो सबसे पहले यह ग्रह उस व्यक्ति को माँ सरस्वती की कृपा से वंचित कर देते हैं। माँ सरस्वती का वास हमारे मुंह में होता है, कंठ में होता है, यानी कि वाणी जो है वह माँ सरस्वती की देन है। और इसी वाणी से हमारे जीवन में जितने भी दुख आते हैं, कष्ट आते हैं, सबसे प्रमुख कारण यही है, सुख का भी कारण यही है। हमारे दिमाग में कितनी ही अच्छी चीज़ें क्यों ना भरी हो, यदि मुंह से दो शब्द गलत निकल जाए तो वह अच्छा भरा हुआ सब व्यर्थ है। और यदि हमारे दिमाग में बहुत ही गंदी चीज़ें क्यों ना भरी हुई हो और मुंह से दो शब्द अच्छे निकल जाए तो वह गलत भरा हुआ भी व्यर्थ है, क्योंकि मुंह में सरस्वती का वास होता है। तो यह ग्रह सबसे पहले व्यक्ति को माँ सरस्वती की कृपा से दूर कर देते हैं, कारण कि उसकी बुद्धि को वह घुमा देते हैं और व्यक्ति अपने शब्दों से कुछ गलत प्रयोग करके माँ सरस्वती को खो देता है। वैसे भी कहा गया है कि जब भी ग्रह या प्रभु किसी को कष्ट देते हैं तो उसकी बुद्धि पहले ही वह हरने का प्रयास करते हैं। यदि व्यक्ति की बुद्धि हरेगी तभी उसको पूर्ण रूप से कष्ट प्राप्त हो पाएगा। कहा भी गया है, जाको प्रभु कष्ट है दीना, ताकि मति पहले हर लीना। शास्त्र में कहा गया है कि इन तीन ग्रहों के कुप्रभाव से बचाने वाली सिर्फ माँ सरस्वती है। यदि माँ सरस्वती की कृपा छूट गई फिर आपको खूब पूजा आराधनाएं, यंत्र मंत्र जाप सब कुछ करना पड़ सकता है, किंतु जब तक माँ सरस्वती है तब तक आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ अपनी वाणी में ही संयम रखना है। तो व्यक्ति को आभास पहले ही हो जाता है। तो शास्त्र में बताया गया है कि कोयला एक ऐसी चीज है जो कि इन तीन ग्रहों तीन ग्रहों के बारे में बता देता हूं आपको, शनि, राहु, केतु, यह न कभी किसी की सुनते हैं, न यह किसी अन्य की इच्छा के अनुसार अपना फल देते हैं या उसके अनुसार चलते हैं। यह व्यक्ति के कर्मों के अनुसार उसको उसकी सजा देते हैं, उसका उसको उसका पूर्ण फल देते हैं। तो बताया गया है कि कोयला खास तौर पे यदि आम का हो, अमरूद का हो या फिर पीपल के वृक्ष लकड़ी का हो, तो वह कोयले से प्रतिदिन दांतून करने से मुंह में सरस्वती का वास रहता है।
क्योंकि वह सरस्वती की आपने देखा होगा कि सफ़ेद वर्ण है उनका, सफ़ेद रंग उनको अति प्रिय है और हमारे दांतों का भी जो रंग होता है सफ़ेद होता है और सफ़ेद को जो वाइटनेस यानी कि जो सफाई काला कोयला दे सकता है वह कोई नहीं दे सकता है। तो हम आपसे यह कहेंगे कि प्रतिदिन दांतून कोयले से करने के पश्चात आप अपने टूथपेस्ट इत्यादि से दांतून कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, ऐसा करने से 100% उनका कुप्रभाव तो दूर हो जाएगा, किंतु उनका वो चमत्कारिक फल जो वह विशेष आराधनाओं के पश्चात भी नहीं देते हैं, आपको धीरे-धीरे मिलने भी लग जाएगा। इसके साथ साथ ही दो अन्य ग्रह बुध और शुक्र, शुक्र दैत्य गुरु शुक्राचार्य इनों इनके गुरु और बुध इनके मित्र, इनका प्रभाव भी 50% आधा हो जाता है। यानी कि उसमें बताया गया है कि वन तिहाई से कम इनका प्रभाव होना शुरू हो जाता है। यह भी अपना शुभ फल आपको प्रदान करने लगते हैं। तो ऐसे ही बताया गया है कि सर को लस्सी या छाछ से धोने से तीन सबसे शुभ ग्रहों का कुप्रभाव समाप्त हो जाता है और उनका चमत्कारिक परिणाम देखने में आता है। किंतु यह जानकारी हम आपको अपने अगले वीडियो में देंगे। आज सिर्फ और सिर्फ दांत को दांतून कोयले से करने से किन ग्रहों का दुष्परिणाम हमें प्राप्त नहीं होता है, यह जानकारी थी। और स्पष्ट तौर पे मैंने आपको तार्किक तौर पे जैसा शास्त्र में वर्णन था उसी अनुसार मैंने आपको समझा दिया है। और जो चीज़ आप लोगों को क्लियर नहीं होती है, कहीं पे डाउट इत्यादि रहता है, तो आप मुझे फ़ोन करके आप पूछ सकते हैं, मैं उससे आपको बताने के लिए हमेशा ही सुलभ रहूँगा। तो कैसी लगी आप लोगों को जानकारी? यदि आपको जानकारी पसंद आती है, संक्षिप्त में थी, कहीं पर को आप समझ नहीं पाए होंगे तो फ़ोन करके पूछ लीजिएगा। पसंद आती है तो वीडियो को आप आगे बढ़ाकर share कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। और जो फर्स्ट टाइम इस चैनल को देख रहे हैं पहली बार, क्योंकि हम तो जानकारी बहुत अच्छी अच्छी लेके आते हैं और ऊपर वाले ने चाहा भविष्य में हम आप लोगों के लिए सब हफ्ते का या महीने का राशिफल भी आप लोगों के लिए लेके आएंगे। तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और प्रतिदिन के नोटिफिकेशन देखने के लिए बेल आइकन घंटी नुमा जो बटन होता है उसे अवश्य ही प्रेस करिए। तो मिलेंगे किसी बेहतरीन जानकारी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।